नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन। आज के वीडियो में हम जो सभी डिग्रियों की फुल फॉर्म है उसके बारे में जानेंगे। वो डिग्रियाँ जो हमारे शैक्षिक से संबंधित है, शिक्षा से संबंधित है, जो हम पढ़ने के बाद हमें मिलती हैं या पढ़ने के पश्चात हम कहलाए जाते हैं, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट जो कहा जाता है, उसी से संबंधित है। सबसे बड़ी बात, ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कि बी कॉम का फुल फॉर्म क्या है, एम बी ए का फुल फॉर्म क्या है, पी एच डी का फुल फॉर्म क्या है। बहुविकल्पीय और शॉर्ट दोनों में इस तरह के प्रश्न आते हैं। तो हम ये देखेंगे, B A bachelor of arts, इसको कला स्नातक बोलते हैं। इसमें आर्ट्स के जो सब्जेक्ट होते हैं वो होते हैं। बारहवीं पास के बाद आर्ट्स, यानी बारहवीं के पास हम बीए करते हैं। एमए मास्टर ऑफ आर्ट्स, ये होते हैं बीए के बाद एमए। बीए तीन साल का, अब चार साल का हो गए, और एमए दो साल का, ठीक है। ये आपके भी आर्ट्स से जो करते हैं वो सब्जेक्ट होते हैं, वो परास्नातक कहलाते हैं, ठीक है। ये बीए के बाद होता है MA. BSc bachelor of science, जो साइंस के बच्चे, विज्ञान के बच्चे होते हैं, बारहवीं के पश्चात बीएससी करते हैं और बीएससी के पश्चात एमएससी मास्टर ऑफ साइंस, ठीक है। तो ये भी आपका मास्टर ऑफ साइंस भी दो साल का, ये आर्ट्स वालों के लिए बीए और बीएससी आपका जो विज्ञान के बच्चे होते हैं। बीकॉम बैचलर ऑफ कॉमर्स, और जो कॉमर्स के बच्चे होते हैं वो वाले बीकॉम करते हैं। वी वॉक, ये नया कोर्स है बैचलर ऑफ वोकेशनल एजुकेशन, ठीक है। ये भी ग्रेजुएशन इंटर के बाद, इंटर के बाद होते हैं सारे। बी वॉक हुआ, बीएससी हुआ और BA. M com master of commerce, BBM ये बैचलर ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट, ये भी आपका इंटर के बाद। MBA master of business administration, BTech bachelor of technology, ये भी इंटर के बाद। M tech master of technology, ये आपका बीटेक के बाद। BHM bachelor of hotel management, ये देखिए वही कोर्सेस हैं सब जो इंटर के बाद। PGDCA post graduate diploma in computer applications, ठीक है, ये पोस्ट ग्रेजुएट वाला है। BEd bachelor of education, BEd आपका बीए के बाद होता है, ये आपके टीचर्स के लिए ट्रेनिंग होती है, इसमें पढ़ाया जाता है। और एमएड होता है मास्टर ऑफ एजुकेशन, ठीक है, ये बैचलर ऑफ एजुकेशन, ये सब ये बीएड करने के बाद एमएड होता है। और बीएड कब होता है आपका? बीए के बाद। जब आप बीए हो, बीएससी हो या वीवॉक कुछ भी होगा, इसके बाद ही आप बीएड कर सकते हैं।
B C A bachelor of computer application जो हमने आ, ये आपका बी सी ए बैचलर है। Post graduate diploma in computer science P G D C हो जाएगा। एम सी ए हाँ बी सी ए हो गया, फिर M C A master of computer application हो गया। पी एच डी है आपका डॉक्टर ऑफ़ फिलोसफी, ये पी एच डी की डिग्री आपकी जब एम सी ए कर लेंगे या एम ए कर लेंगे या आप एम एस सी कर लेंगे, इसके बाद आप पी एच डी करेंगे। इंटर किया, बी ए किया, बी एस सी किया, इसके बाद आपने एम ए किया, एम एस सी किया, फिर इसके बाद पी एच डी करेंगे। इसी तरह यानी ये इसका सिस्टम है। L L B bachelor law, ये भी एक उसी तरह की डिग्री है। B B A bachelor of business administration, T G T है train graduate teacher, M D है डॉक्टर ऑफ मेडिसाइन, एम एस है मास्टर ऑफ सर्जरी, ये सब डिग्रियाँ हैं। B D S bachelor of dental surgery, जो जिस सब्जेक्ट से पढ़ना चाहता है उसके लिए है। एम डी एस हुआ master of dental surgery. B H M S होता है bachelor of homeopathic medicines and surgery. देखिए पूरे के बी एच एम एस कहते हैं ना वो डॉक्टर क्या बी एच एम एस है, तो वो क्या क्या पढ़ा होता है, bachelor of homeopathic medicine and surgery. B pharma bachelor of pharmacy. तो हम इसमें देख लेंगे कि हमने ट्वेल्थ करने के पश्चात ये आपका ट्वेल्थ हुआ, प्लस इसके बाद आपका आएगा बी ए या बी एस सी, ठीक है, इसके बाद एम ए, ठीक है, इसके बाद आपका पी एच डी। तो इस तरह से ये आपका क्रम चलेगा, ठीक है। तो हमने ये देख लिया इस तरह की डिग्रियाँ होती हैं। आ, इतना पढ़ने के बाद कौन कौन सी हमें डिग्री मिलेगी, ये सब इस तरह की होती है। अब जैसे बीए के बाद ही हम इसमें बीएड, बीएड हो गया, और बीएड के बाद हम आ, सीधे इसमें एमएड कर लेंगे। अब फिर इसके बाद हम पीएचडी भी कर सकते हैं, और बीए के बाद एमए भी ज़रूरी है, तभी आप पीएचडी कर सकते हैं। बीएड और ये आपकी टीचिंग वाली आ, वो है डिग्रियां हैं, इनको कंपलसरी होता है, तभी आप आगे टीचिंग लाइन में जा सकते हो। और पीएचडी के लिए आपको एमए करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से नॉलेज हमें पता होनी चाहिए। पीएचडी आपकी पाँच साल की भी होती है, ढाई साल में भी कर सकता है, और ये एमए आपका दो साल का होता है, बी आपका तीन साल का होता है, ठीक है। और ट्वेल्थ आपको पता ही, ट्वेल्थ तक तो पता ही है, बाकी सब इस तरह की डिग्रियां हमें जो भी डिग्री मिलेगी बारहवीं पास के बाद आपको डिग्रियां मिलनी शुरू हो जाती हैं। तो ये देखिए जानकारी बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी है और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और आप सबको पता होना चाहिए कौन सी डिग्री किस सब्जेक्ट से मिलती है। जानकारी उपयोगी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। धन्यवाद। Thank you.